सुनमस्कार दोस्तों बहुत बहुत स्वागत आप सभी का आपके अपने YouTube चैनल पर दोस्तों आपके वडियो में हम बात करने वाले हैं अगर आप अपने Mobile में Play Store से किसी Application को Install कर लेते हैं तो Play Store से Install करने के बाद जो है वो Application आपके Mobile में आपको Show नहीं होती है यहाँ पर आप देख सकते हैं मैंने अपना Pixar जो है अपने mobile में install करके रखा हुआ है प्ले स्टोर से और यहाँ पर अगर मैं देखने जाता हूँ अपने mobile में तो मुझे इसका icon नहीं दिखता है और मैं चाहता हूँ इसको use करना पर मैं इसको use नहीं कर पाता हूँ बट मैंने इसको install भी करके रखा हुआ है तो क्या problem होती है कैसे इसको solve करेंगे आज की वीडियो में आपको बताऊंगा अगर आपको वीडियो अच्छी लगे तो like कर देना और चैनल को subscribe कर देना देख लिजिए मिर पास यहाँ पर Pixar मुझे show नहीं हो रहा है और यहाँ पर मैं जैसे ही करूँगा वा settings तो यहाँ पर show होने लग जाएगा सबसे बहले आपको mobile की setting में आना है guys mobile की setting में आने के बाद आपको जो है यहाँ पर apps पर click कर लेना है manage apps पर click कर लेना है उसके बाद यहाँ पर आपको 3 dots दिख रहे हैं 3 dots पर click करने के बाद यहाँ पर reset app preference दिख रहे हैं आपको reset app reference पर click कर लीजिए मैं यहाँ पर नहीं करूँगा क्योंकि मैं आपको बता रहा हूँ तो आप यहाँ पर reset app reference पर click करिएगा उसके बाद आपको यहाँ पर back आ जाना है उसके बाद यहाँ पर आपको search करना है SYS system launcher यहाँ पर आचुका है system launcher इस पर click करिए और storage पर click करिए उसके बाद clear data पर click करिए और यहाँ पर clear data पर click करने बाद clear old data और यहाँ पर ok कर दीजिए इसका आपको system launcher का clear data कर लेना है और back आजाना है बैक आने के बाद आपको यहाँ पर गाईज अपना play store भी आपको search कर लेना है play store मैं कर लेता हूँ play store search करने के बाद इस पर click करिए और storage पर click करिए और यहाँ पर clear data आपको दिख रहे है clear old data और इसका भी clear old data कर दिजिए play store का old data आपको तभी clear करना है जब आपको देख लेना है आपका जो system launcher से काम नहीं बना हो तभी अगर आपको से भी काम नहीं बना हो उसके बाद जो back आजाएए back आने के बाद जो हैं आप पर app lock पर आईए app lock पर आने के बाद guys आप यहाँ पर आपको hidden apps पर आ जाना है और यहाँ पर fix art आपको देखने को मिल जाएगा यहाँ पर enable है तो इसको बंद कर दिजिए बंद करने के बाद back आईए और आपको दिखा भी देता हूँ यह जो application है मुझे दिखाई देने लग जाएगी आपको दिखा देता हूँ मेरे mobile में show हो जाएगा यहाँ पर message करता हूँ यहाँ पर देख सकते है पिक्सा आट आचुका है ऐसे ही आप जो है किसी भी application को अगर वो यहाँ पर आपको show नहीं हो रही है icon तो यहाँ आप जो है setting कर सकते हैं अगर आपको फिर भी कोई problem आए तो मुझे comment करके बताईएगा मैं कोई और solution आपके लिए लेकर आँगा so guys मिलते हैं next video में till then bye bye take care love you all